नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सूरज अग्रवाल। आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel gardening is my passion का हिंदी वर्सन। दोस्तों, मैं आज आपको दिखाऊंगा कि कमल के फूल आप बीज से कैसे उगा सकते हैं। बहुत लोग मुझे पूछते हैं कि कमल के फूल कैसे, इस तरह के बीज के जो पैकेट आते हैं, इस तरह के बीज के पैकेट आप ले सकते हैं कमल के फूल। अगर आप चाहें तो हमारे Gardening Is My Passion का जो वेबसाइट है ये चालू हो रहा है, कल परसों में चालू हो जाएगा। W W W dot gardening is my passion dot in मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। इस तरह से आप जो है कमल के बीज ले सकते हैं और इसको लेके आपको कैसे उगाना है ये तरीका मैं पूरा बताता हूँ। ये देखिए, ये जो बीज है बहुत उम्दा क्वालिटी के बीज है और ये बीज लेके आपको क्या करना है, एक साथ सारे उगाने ज़रूरत नहीं है, एक बार बीज खरीद लेंगे, ये 10 साल ये वायबल रहता है, तो आप 10 साल तक इस बीज को रख सकते हैं। और इसको लेने के बाद आपको क्या करना है, इसको जो पॉइंटेड पोर्शन है, ये देखिए मैं दिखाता हूँ, ये जो पॉइंटेड पोर्शन है, ये थोड़ा नुकीला जो पोर्शन है ये वाला, इसको थोड़ा घिसना है आपको। ये देखिए थोड़ा नुकीला पोर्शन है, ये वाला दिखाता हूँ मैं। ये देखो पॉइंटेड पोर्शन दिख रहा है ये, और इधर देखिए ये थोड़ा ब्लंट है और ये थोड़ा पॉइंटेड है। ये पॉइंटेड पोर्शन में आप ये जो सैंड पेपर है, ये एक सैंड पेपर लीजिए, सैंड पेपर लेके इस तरह से घिस दीजिए, इसको अच्छी तरह से घिसिए ताकि ये सफ़ेद पोर्शन दिखे। ये देखिए सफ़ेद पोर्शन दिखना चाहिए, इस तरह के हल्का सफ़ेद आना चाहिए। अगर आपको पता नहीं चल रहा है, ये देखिए लेके आप क्या करें, एक कोई भी पॉट में ये लेके डाल दीजिए और पानी डाल दीजिए इसमें। पानी डाल के तीन चार दिन में ये जर्मिनेट कर जाएगा। अगर आप समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा पॉइंटेड पोर्शन है, तब आप ऐसे कीजिए, इसको बीच से जो पेट का पोर्शन है, ये बीच का पोर्शन, इसको आप घिस सकते हैं। ये देखिए थोड़ा घिस दें ताकि जो पानी है वो एब्जॉर्ब कर सके। ये देखिए थोड़ा घिस दिया हूँ मैं इस तरह से। थोड़ा घिसने के बाद ये आप डाल दीजिए और ये रखने के बाद आप जो है ये देखिए मैंने बीच से घिसा था इसको, बीच से, और ये देखिए यहाँ पर जर्मिनेट हो गया। ये चार दिन पहले मैंने डाला था, हमने चार दिन पहले डाला था और ये देखिए ये सारे जर्मिनेट कर गए हैं। ये देखिए ये जर्मिनेट कर रहे हैं। और इसको देखिए हमने साइड में किया था, इसका जो है हमने साइड में किया था और ये भी साइड में है और ये जो है ये पॉइंटेड पोर्शन में किया हुआ है। तो आप पॉइंटेड भी कर सकते हैं, साइड भी कर सकते हैं, लेकिन अगर करेंगे पॉइंट में करेंगे तो जहाँ पर पॉइंटेड पोर्शन है वो होना चाहिए, जहाँ पर आपको हाथ में लगे कि ये कोना है ये करें। और इसके बाद क्या करें, हर एक दिन बाद बाद आपको क्या करना है, इसका जो पानी है ये पानी को आपको चेंज कर देना है। ये देखिए पानी को चेंज कर दें, क्योंकि पानी में काई जम जाती है। इस पानी को लेके आप एक दिन बाद बाद चेंज कर दें पानी।
अब ये दो तीन दिन में सारे जर्मिनेट कर जाएंगे सीड। और सीड को मैं आपको दिखाता हूँ, ये Gardening Is My Passion हमारा ये जो पैकेट है, ये पैकेट से मैंने निकाला है। इस तरह के पैकेट में आप ले सकते हैं। आप आ, अगर चाहें तो आपको मैं लिंक दे दूंगा। अब क्या करते हैं, जब जर्मिनेट कर गए, अब आप क्या कीजिए, इसमें 50% मिट्टी 50% कंपोस्ट लेके आप इसका एक मिक्सचर बना लीजिए। तालाब का कोई आपको कीचड़ मिल जाता है तो तालाब का कीचड़ भी से भी आप कर सकते हैं, तो बहुत अच्छा रहेगा। अगर तालाब का कीचड़ आपको नहीं मिले तो इस तरह की आप मिट्टी की मिश्रण बना लें, जैसे हम आटा की लेई बनाते हैं, इस तरह के आप एक कीचड़ बना लें। इसमें बनाने के बाद ये जो पौधा है, ये जो जर्मिनेट किया है, ये जर्मिनेट किया हुआ पौधा को इसको डाल दें। ये देखिए कैसे मैं बीज को बो रहा हूँ, ये डाल दें। ये जो और एक जर्मिनेट किया है ये भी मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये भी जर्मिनेट करके डाल दें। और उसके बाद क्या करें, कोई एक बड़ा गमला हो, गरा बड़ा गमले में पानी ले, और ये बड़े गमले में, ये छोटा है मेरा, अब बड़ा गमला होगा आपके पास पानी रखने के लिए, इस तरह से आप इसको डुबो दें। पहले पानी गंदा रहेगा, उसके बाद तीन चार घंटे में ये बिल्कुल पानी साफ़ हो जाएगा। और इसको आप रख दें और ये पानी भरते और तब तक तीन चार दिन में देखिए छोटे छोटे पत्ते इसके निकल आएंगे। और जब ये फूल आएंगे, तीन से चार महीना लगेगा इसका फूल आने में, तो इसके जो पत्ते हैं बाहर निकलेंगे, तब इसके पत्ते पानी से सरफेस से थोड़ा पाँच छः इंच ऊंचा हो जाएगा। और ये जो देखिए बिल्कुल गमला तैयार हो गया। अगर बड़ा गमला होगा तब अच्छा होगा, पानी की हाइट कम से कम भी सात आठ इंच की होनी चाहिए। और गमला अगर एक फुट का गमला होगा तो आपको ये फूल खिलता रहेगा। ये तीन से चार महीना लगेगा फूल खिलने में, यानी कि अभी अगर आप फरवरी में इसका जर्मिनेट करते हैं तो आपका अप्रैल मई में इसका फूल खिलेगा, अप टू अक्टूबर तक इसका फूल खिलता रहेगा। और हर बार आपको बीज करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप बीज खरीदेंगे तो एक बार बीज खरीदने से दस साल तक आपका बीज का जर्मिनेशन कैपेसिटी रहता है। बीज को आप रख दे घर में, कोई भी जगह कोई डब्बा में बंद करके रख दे तो आप दस साल तक यूज़ कर सकते हैं। अगर आप एक बार बीज से उगा देते हैं तो बार बार बीज से उगाने की ज़रूरत नहीं है। आप वो जो कंद होगा, वो जो राइजोम होगा, वो उस राइजोम को सेव करके रख दे, पानी में सेव करके रख दे, अगली फरवरी महीना में फिर से उसमें से नए नए पौधे अपने आप निकल जाएंगे। तो आपको एक बार उगाने से आपको बार बार आपको सालों साल चलता रहेगा। एक बीज से एक पौधा उगाएंगे तो आपका सालों साल चलता रहेगा। सिर्फ राइजोम जो है उसका जो कंद है उसको आप संभाल कर रख दें। तो ये तरह पूरा तरीका आपको कैसे आप उगा सकते हैं। और बीज को तो मैंने बता ही दिया कि हमारे जो वेबसाइट है उसमें से आप ले सकते हैं, या फिर बाहर से भी आप जहीं कहीं से मर्जी आप बीज उगा सकते हैं। तीन से चार दिन लगता है इसका बीज को जर्मिनेट होने में, और एक बार बीज जर्मिनेट कर जाएगा इस तरह का पौधा, ये देखिए ये, ये पौधा निकल रहा है, और ये देखिए, और ये पौधा बड़ा चौड़ा पत्ता निकलेगा। और टाइम टू टाइम अगर फंगस लगता है तो फंगिसाइड का प्रयोग जरूर करें। जो कमल का फूल है बहुत लकी प्लांट होता है। आप घर में जो हम लकी प्लांट के हिसाब से ग्रो करते हैं, जो हमारा वास्तु के हिसाब से या फेंग शुई के हिसाब से, तो ये पद्म फूल का जो है हमारा विष्णु भगवान, लक्ष्मी भगवान का बहुत प्यारा फूल है, तो आप ये उगा सकते हैं। तो ये पूरा तरीका मैंने बताया, बहुत सिंपल तरीका है, इसमें कोई भी कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। आप ज़रूर उगाइए, कहीं से भी आप सीड जुगाड़ करके ला के आप कर सकते हैं, या फिर हमारे चैनल से या फिर मेरा वेबसाइट से भी खरीद सकते हैं। तो ये रहा पूरा वीडियो, उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Gardening is my passion Hindi version में नया है तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह के वीडियो में लाता रहता हूँ। आपको इस चैनल में आने के लिए, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।